Hello friends, मैं हूं राजन और स्वागत है आपका हमारे channel Dileep tailors and boutique में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को नॉर्मल सिलाई मशीन से पिको कैसे करते हैं ये तरीका सिखाने वाला हूं। इस तरीके को वो सभी लोग यूज़ कर सकते हैं या यूज़ करते हैं जिनके पास पिको मशीन या इंटरलॉक वाली मशीन नहीं होती है, तो आप भी इस तरीके से पिको कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इसी तरह के वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा लेना और प्ले स्टोर से जाकर के दिलीप टेलर्स मोबाइल ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना ताकि आप लोगों को ढेर सारी इन्फॉर्मेशन फ्री में सीखने को मिले। अभी देखिए, कपड़ा ना पहले सीधा कर लेते हैं। जब भी आप पिको करेंगे तो पहले आप किनारे से कपड़ा सीधा कर लेंगे। अब या तो आप इसको कैंची से काट दें या आप क्या करें, ये इस तरह से एक धागा यहाँ से खींच के निकाल दें। अब जैसे ही आप ये धागा खींच के यहाँ से निकालते हैं बाहर तो ये कपड़ा आपका पूरा सीधा हो जाएगा। कैसे सीधा हो जाएगा? ये ऐसे पूरा वो आपको दिख रहा है धागा, उस तरह से आप सीधा इसको काट देंगे। ठीक है, तो ये एक सिंपल तरीका रहेगा कपड़ा सीधा करने के लिए। बाकी इतना तामझाम करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप सीधा सीधा कटिंग कर सकते हो। ये मैं सिर्फ एक टेक्निक आप लोगों को बता रहा हूँ कि इस तरह से अगर हम धागा खींचेंगे तो वो बिल्कुल सीधा सीधा निकलता है। ठीक है, बाकी ऐसे नॉर्मली भी काटेंगे तो सीधा ही कटता है अगर आपका हाथ जमा है तो, और नहीं जमा है तो तिरछा कटेगा, तो वो लोग ऐसा यूज़ कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं कैसे सिलाई मशीन से हम पिको कर सकते हैं। ये बिल्कुल नॉर्मल सिलाई मशीन है। अब इसमें ये कॉर्नर को ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ना इसको मोड़ना है, ये इस तरह से हाथ से देखिए, ये इस प्रकार से मोड़ना है। ऐसे मोड़ करके ऐसे रखना है आपको, देखिए। ठीक है, ये ऐसे रख करके यहाँ पे आपको थोड़ा सा सिलाई आगे बढ़ाना पड़ेगा, ये ऐसे। ठीक है, अब ये मशीन ऐसे ही रहने देना, कपड़ा घुमा देना। प्लेजर जब उठाओगे सुई अंदर रहेगा, ध्यान रखना। प्लेजर उठाए तो सुई अंदर था, और उसके बाद बहुत आराम से बता रहा हूँ, ध्यान से देखिए। ये आप जल्दी जल्दी भी कर पाएंगे, इतना आराम से करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन मैं बहुत आराम से बता रहा हूँ। देखो ये इस प्रकार से ना आपको सिलाई आगे पीछे करते जाना है। ठीक वैसे ही आपको सिलाई लगाना है जैसे कि पिको मशीन की सिलाई चलती है, और एक हाथ से इसको इस तरह से मोड़ते जाना है। अब फ्रेंड्स इसमें समय तो लगेगा। देखो आपके पास मशीन नहीं है और आप चाहते हैं कि पिको की तरह सिलाई दिखे या आपको अर्जेंटली पिको करना है, आपके पास मशीन नहीं है, तो ये तरीका आप अपना सकते हैं। थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन काम बिल्कुल पिको मशीन की तरह हो जाएगा। और ये तरीका बहुत से लोग यूज़ करते हैं, ये कोई बिल्कुल नया तरीका नहीं है। इसको बहुत से लोग यूज़ करते हैं जिनके पास सिलाई मशीन है लेकिन पिको मशीन नहीं है। और अधिकतर घरों में जो महिलाएं सिलाई करती हैं उनके पास सिलाई मशीन तो होता है लेकिन पिको मशीन नहीं होता, तो उनके लिए ये तरीका बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। थोड़ा सा इसको बनाते हैं फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा।
देखिए पूरा फिनिशिंग के साथ ये बढ़िया से पिको होके आ रहा है, ठीक है। ये इस तरह से आप भी ऐसे ही करते जाएंगे। बस कपड़ा पकड़ने का तरीका देखो, मोड़ के किस तरह से हमने पकड़ा है, और पकड़े के बाद ये जो कपड़ा है ना, ये इस तरह से पकड़ने के बाद आपको क्या करना है, सिलाई बस चलाते जानी है। ये देखिए दोनों उंगली से आपको कपड़े को पकड़े रहना है और बस ये इस तरह से आगे पीछे कपड़े को करते जाना है। इससे आपका पीको अच्छे से हो जाएगा। एक दो बार करोगे हाथ जम जाएगा, फिर कोई इशू नहीं होगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा जो चीज़ मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए इसको करते हैं कंप्लीट। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये कुछ इस प्रकार से पूरा पिको हो जाएगा आपका नॉर्मल सिलाई मशीन से। इधर से भी आप देख सकते हैं बिल्कुल फिनिशिंग है, किसी भी तरह से आपको प्रॉब्लम नहीं है। पलटा के पूरा देख लीजिए, चारों तरफ से कोई भी इशू नहीं है। इस तरह से आप पिको कर सकते हैं। अब देखिए पिको मशीन स्पेशली उस चीज़ के लिए बना होता है तो उसमें फिनिशिंग ज़्यादा आएगी, और आप इसको ट्राई करेंगे तो हो सकता है कि पहले दूसरी बार में आपसे अच्छे से ना बने, लेकिन आप इसको प्रयास ज़रूर करें। भले थोड़ा सा समय लगता है, कोई दिक्कत नहीं है। आजकल मैं बिगिनर्स के लिए बहुत ज़्यादा वीडियोज़ बना रहा हूँ, आप लोग इन सब चीज़ों को प्रैक्टिस करें, थोड़ा सा संघर्ष करें, थोड़ा सा मेहनत करें, क्योंकि ये मेहनत आपके सक्सेस का एक दिन कारण बन सकता है फ्रेंड्स। तो कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।